कहीं पर जब हम लोगे मान करके चलते हैं पिया तो विश्वास में कि हम तो जीत ही रहे हैं तो सौभाई पूप से वहाँ पर कहीं न कहीं हमें खामियाजा भी भुकतना पड़ता है जिस विपक्स ने चुनाओ के पहले हिम्मत हार करके बैठ गया था वो आज फिर से उचल कूट करने का कारे कर रहा है हमारी सरकार का माफिया मुक्त उत्तरप्रदेश का दिहान इनी गुंडों के लिए है भारती जनता पार्टी के कारे करता को किसी भी स्थिती में बैठ फूट पर आने की आउस्षिक्ता नहीं है याद करिए इसी महर्रम के समय में सडके खाली हो जाती थी सूनी हो जाती थी आज महर्रम आयुजित हो रहा है इसका पता भी नहीं लग रहा है कि सरकार नियम बनाएगी पर वो और दिवार मनाना है तो इन नियमों के अंतरगत मनाओ और ने तो अपने घर में बैठ जाओ उन्होंने कहा अगर कोई निवेश करेगा तो टकेत उसका प्रण कर देगी तो मैंने का मैं अगली बार तब आऊँगा जब यहां से टकेतों से मुख्त कर दूगा और राम कृष्ण और शिफ की इस परंपरा को क्या इस समाजवादियों ने कलंकित नहीं किया था क्या योध्या को लोहलोहां नहीं किया था इन माफियाओं के लिए भादिया बढ़ने वाले लोग किस प्रकार से चिला चिला करके फिर से चुनाती देने किसकी दिमाए है कौन नहीं जानता है दो हजार सोला में जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी अनुसूची जाती के नौजवादी पार्टी की सरकार ने रोकने का काम पिया था दस की दस उप चुनाओं फिर से भारतिये जंता पार्टी अपने बक्स में करने में सपन हो लोग सबहाद चुनाओं के पहले हम सब इस बात को जानते हैं कि भारती जन्ता पार्टी ने प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रत्तों में उत्तर प्रदेश में 2014, 2017, 2019 और 2022 में भारी सथलता प्राप्त करते हैं विपक्स को उसकी वास्तिविक इस्तित्रक पहुचाने का कारे किया था और लगातार उस पर दबाव बनाई रखा था कोई संदे नहीं 2014 में जितना मत्परसद भारती जन्ता पार्टी के पक्स में था 2017 में जितना मत्पर्चत भारती जनता पार्टी के पक्स में था 2022 में जितना मत्पर्चत भारती जनता पार्टी के पक्स में था दो हजार चौबीस में भी आप सभी कार्यकरताओं के संघर से प्रियास से प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत्व में मान्य राष्टिय द्हक्स जी के नित्रत्व में भारती जंता पार्टी उतना वोट पानी में सफल रही लेकिन जैसा वोटों की सिप्टिंग होती है और कहीं पर जब हम लोगे मान करके चलते हैं अतिया तुम विस्वास में कि हम तो जीत ही रहे हैं तो सौभाई गुरूप से वहां पर कहीं न कहीं हमें खामियाजा भी भुकतना पड़ता है और वो अतियातम विस्वास कहीं न कहीं हम लोगों को जहां चोट पहुचाने में उस विस्वास पर खरा उतरने में उन अबेक्साओं पर खरा उतरने में जहां कहीं न कहीं उस विस्वास पर कहीं न कहीं चोट पहुची वहीं साती साथ जिस विपक्स ने चुनाओं के पहले हिम्मत हार करके बैढ़ गया था वो आज फिर से उच्छल कूद करने का कारे कर रहा है बेनोर भाईयों याद करिए 2020 का विदहन सवा का चुनाओ 2020 का विदहन सवा का चुनाओ विपक्स उचल गोट कर रा था चुनाओं के तकाल बात आपने देखा होगा कैसे मारपीट पर उतारू हो गए थे और तब हर कारे करता इस बात को सोचता था कि वास्तों में हमारी सरकार का माफिया मुक्त उत्तरप्रदेश का विहान इनी गुंडों के लिए है और उस उत्तरप्रदेश को आप सब के सहयोग से आज माफिया मुक्त करने में हमें सफलता प्राप्त हुई तो माफिया मुक्त उत्तरप्रदेश के साथ साथ हमारे विचार परिवार का ये जो लंबा संधर्सता पांसो वर्सों का अंदिजार समाप्त हो दुनिया भर के सनातन हिंदू धर्मावलंपी जिन आकांसाओं के साथ जी रहे थे उन अप एक साओं पर प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रत्तों में दबलिंजन सरकार ने खरा उतर करके अयोंत्या में राम लला के भब मंदिर निर्माण के साथ साथ पांसो वर्सों के बाद राम लला को बिराजमान करने का काम भी किया बेन और भाईयों भारती जनता पार्टी के कारे करता को किसी भी स्थिति में बैक फुट पर आने की आउस्थिता नहीं है किसी भी स्थिति में नहीं है क्योंकि आपने कारे किया है आप विपक्स में थे जनता के मुद्वा को लेके लड़ते थे आज जब सरकार में थे तो याद करिए उत्तर प्रदेश के अंदर सुरक्सा कई वातावरन आपको आज देखने को मिलना होगा याद करिए इसी मुहर्रम के समय में सडके खाली हो जाती थे सूनी हो जाती थे आज मुहर्रम आयुजित हो रहा है इसका पता भी नहीं लग रहा है ताजिया के नाम पर घर तोड़े जाते थे पीपल के पेड़ काटे जाते थे सडकों के तार हटाए जाते थे पूल तोड़ दिये जाते थे आज कहा जाता है किसी गरीब की जोपड़ी नहीं हटेगी आज कहा जाता है कोई तार नहीं अटेगा आज कहा जाता है कि सरकार नियम बनाएगी पर वो रतिवार मनाना है तो इन नियमों के अंतरगत मनाओ और ने तो अपने घर में बैड़ जाओ यह मनमानापन नहीं चल सकता है और विधी का सासन कैसे होना चाहिए सुसासन कैसे होना चाहिए यह भारती जंता पार्टी की सरकारों ने देश के अंदर करके दिखाया है लोग कल्यान कारी कारियों का प्रिणाम कितना हुआ कोई सोचता था मैं याद है जब देश के अंदर करोना की हाट हुई थी मानिय नड़ा जी राष्पिय ध्यफ्स के रूप में बर्चुल हम लोगों के साथ जुड़े थे और आपने एक ही बात कही कि देश संकट में है मानोता संकट में है हमारे लिए एक ही मंत्र है प्रणान मंत्री जी का आदे से एक ही मंत्र है और वो मंत्र है सेवा ही संगठन है ये केवल भारतिये जंता पार्टी ने किया था मुझे याद है करोना काल खंड में केवल भाच्पा का कारीकरता या रास्ती स्वेमसेवक सडकों पर जन्टा जनारदन की सेवा कर रहा था अन्या किसी भी दल्गे किसी भी नेता का कोई अटापता नहीं था कारीकरताओं की बात तो दूर आपने देश के अंदर 10 कROđ गरीबों को मकान दिए उत्तर प्रदेस में 56 लाग गरीबों को बिना भेधभाव के मकान दिए हमने जो नारा दिया मुदी जी ने जो नारा दिया कि सबका साथ और सबका विकास हमने चाती मत और मजब की अधार पर भेधभाव किसी के साथ नहीं किया हम आज भी कह सकते हैं हमने किसी के साथ भेद्वाव नहीं किया कोई भेद्वाव किसी के साथ नहीं किया विकास के कारियों के लिए भेद्वाव नहीं किया ये 80 करोड़ों को फ्री में रासन आज भी मिलना है क्या किसी चाती को मिलना है किसी मद्विसेश है किसी धर्मविसेश को मिलना है भारत भासी है उसको रासन मिलना है भारत पहला देश जिसने भूख से मौते नहीं होने दी बदहाली नहीं होने दी आत्महत्या नहीं होने दी किसी गरीब को सड़क पर भूपा से मरने करे मजबूर नहीं होने दिया लेकिन उस सब के बाप चूथ भार्पी जनता पार्टी का कारे करता लगातार कारे करता रहा विप्रीत प्रस्थितियों में अपनी जान की प्रवह के वेगर लगातार करोना जैसी महामारी से जूसता रहा और सेवा को ही संगठन मान करके कारे करने का प्रवह नाम रहा कि जिस महामारी के सामने दुनिया की बड़ी बड़ी पाक्ते नत्मस्तों को गई उसी करोना को कहा समाप्त कर दिया मोदीची के नित्रतों में भारत ने सबसे अच्छा प्रेणाम देकर कि दुनिया के सामने कोविड प्रवंदन के एक नई अनूठी चाप छोड़ी बिमारियों से होने वाली मौद मुझे याद है 2014 में जब आदनी नड़ा जी भारत के स्वास्त और प्रिवार कल्यान मंत्री बने थे इन से प्लाइटिस के मुद्दे को लेकर कि एक सांसत के रूप में उनके पास गया था और उन्होंने कहा कि हम इसमें स्वयोग करेंगे नड़ा जी और मोदी जी के स्वयोग से गोरकपुर में एम से भी बना आज गोरकपुर का एम से चालू हो गया काम कर रहा है पुर्वी उत्तरब्रदेश और बिहार की नैपाल की एक बड़ी आवादी अपने स्वास्ति सुद्धाओं का लाग प्राप्त कर रही है और चालीस वर्स से जो बिमारी थी इस बिमारी से होने वाली मौत नप्पे से पिचानवे फिस्ती मौते अनुसोची जाती अती पिछडी जाती और अल्पसंक्यक समधायों की थी आज उस मौत को हम लोगों ने डबल इंचन की सरकार ने पूरी तरे नियंतिक किया है इसे फ्लाइट इस पूरी तरे समाथ तो हो गया है उत्तरब्रदेश जैसे राज्यमें इंफ्रस्टक्चर एक कल बना थी आज आप जाते होंगे आपको फोरलेन की कनेक्टिविटी मिलती होगी आज आप कहीं भी जाईए प्रियागरा चाहिए कासी चाहिए लखनों आईए अयोध्या जाईए गोरकपुर जाईए पस्यम के किसी भी जनपत में जाईए इंटरस्टेट बॉर्डर पर जाईए आपको लगेगा आज कोई नहीं कह सकता है उत्तरब्रदेश का वासी कहने में संकोच नहीं होगा क्योंकि उत्तरब्रदेश का इंफ्रस्टक्चर किसी भी अन्य जगे से अच्छा आपको प्राप्त होगा मुझे याद है जब मैं बुंदेल खंड गया था पहली बार मुख्य मंत्री बनने के बाद मेरे साथ आज के जल सक्ति मंत्री सी स्वतंतर देश सिंग्टे थे हम लोग चित्रकूट में गए मैंने चित्रकूट में वहाँ के कारेकरताओं के साथ बैठक किये चनपरतनिजियों के साथ बैठक किये रात्री को मैंने वहाँ के उत्यमियों और ब्यापारियों के साथ बैठक कि मैंने उनसे कहा मैंने कभी यहाँ चित्रकूट में अच्छे होटल क्यों नहीं आ रहे हैं अच्छी धरम सालाई क्यों नहीं बन देएं उन्होंने एक ही बात कही उन्होंने कहा अगर कोई निवेस करेगा तो डकैत उसका प्रण कर देंगे तो मैंने का मैं अगली बार तब आऊंगा जब यहां से डकैतों से मुग्द कर दूँगा और मुझे बताते हुए प्रसंता है आज नकेवल बंदेलखन चित्रकोट बलकि पुरा बंदेलखन डकैतों से मुग्द हो चुका है माफिया से मुग्द डकैतों से मुग्द आज आप कहीं भी जाते होंगे क्या कासी, क्या अयोत्यार क्या मुथरा बिंदावन क्या बिंदवासनी धाम क्या सुक्तीर्थ, क्या नेमी सारणे क्या ये आपकी बैचारिक यात्रा और आपकी आज़ात्मिक विरासत को क्या सम्मान यहां पे नहीं मिला आज़ात्मि देस 1947 में हो गया था एक काम 1947 में होना चाहिए था ये कारे उसके बाद होना चाहिए था डॉक्टर लोहा की विरासत को सम्माने वाले लोग जिस डॉक्टर लोहा ने कहा था कि भारत की पैचान तीन महापुरसों पर है उन्होंने कहा था कि भारत तब तक भारत है जब तक भारत के अंदर राम, कृष्ण और शिव की पूजा होगी तब तक भारत का कोई बालबांका नहीं कर सकता है और राम, कृष्ण और शिव की इस परंपरा को क्या इस समाजवादियों ने कलंकित नहीं किया था क्या योध्या को लोह-लोहान नहीं किया था और क्या यही कार्य यह लगातार नहीं करते रहे मुझे अस्षर होता है राजुपाल की हत्या होती है प्रियाग राज में क्या राजुपाल पिशड़ी जाती के नहीं थे उमेश पाल की हत्या होती है क्या उमेज़वाल पिछड़ी जाती के नहीं थे बारती जंता पार्टी के विधायक क्रिशनानन्द राय की निर्ममत्या हो जाती है और क्रिशनानन्द राय के साथ गोलियों का सिकार होने वाले लोग कौन थे एक रमेज पतेल थे एक रमेज यादो थे कोई अन्ने पिषडी जाती का था क्या इनको पिषडी जाती में नहीं मानते लो क्या क्यों नहीं इनके बारे में आवाज उठी ये आवाज को तभी पल क्यों मिला जब भारती जन्ता पार्टी की सरकार दुए और आज आप देखते होंगे इन माफियाओं के लिए फातिया पढ़ने वाले लोग किस प्रकार से चिला चिला करके फिर से चुनाती देने की स्थिती में आये है और इसी लिए तो हम कह रहे हैं कि मोदी जी ने जो कहा था हो करके दिखाया सबका साथ और सबका विकास लोग कल्यान कारी योजना की किसी भी योजना में आप देख सकते हैं क्या रासन की योजना क्या मकान की योजना क्या हर घर सोचाले की योजना चाए हर घर नल की योजना चाए आयूसमान काड या किसी भी अन्यम योजना में है उज्वला योजना की हो योजना हो कोई भी योजना हो क्या किसी के साथ कोई भेधभाव हुआ है जाती मज़्ध मजभ के आधार पर चेहरा देख करके किसी के साथ भी कोई भेधभाव नहीं सारी योजनाएं बिनाभेद भाव के हर्ट अपके को दी गई और हमें अस्थरे होता है समाजवादी पार्टी की सरकार के समय कन्नोच के मेडिकल कॉलेज की सर्चा भी कन्नोच के मेडिकल कॉलेज का नामकरण बाबासाब डॉक्टर भीमराम बेटकर की के नाम पे था समाजवादी पार्टी के ततकालीन मुख्य मंत्री ने नाम बदल दिया और इस बार जब मैं वहाँ गया था हमारे उहां मंत्री सियसीम और उने मेरे सामने इस बाज को रखा हमने उसी दिन कहा कि नहीं ये बाबासाब भीमराम बेटकर के नाम पर ही मेडिकल कॉलेज फिर से जाना जाएगा और हम लोगों ने इस मेडिकल कॉलेज का नाम करन उसी समय महाँ किया लखनों का भासा पिस्टो विद्याल है क्या इमानिवर कांसी राम जी के नाम पर नहीं था क्यों चेंज कर दिया गया ये सब समाजवादी पार्टी की सरकार में वह था दलिजिंतकों और महपुर्शों और समाजिक परिवर्टन के बाहा कुन महापुर्शों को क्या समाजवादी पार्टी ने अप्मानित नहीं किया था वो लगातार अप्मानित करते थे ये तो संविधान क्या उहिलना करते थे उन्होंने तो धर्म के आधार पर अनुसुचि जाती जन जाती और पिछड़ी जाती को मिलने वाले आरक्षण पर भी सेध लगाने का काम किया था कौन नहीं जानता है 2016 में जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी अनुसूची जाती के नौजवानों की स्कॉलर्शिप को समाजवादी पार्टी की सरकार ने रोकने का काम किया था हम लोग इसको मुद्दा नहीं बना पाए पर नई संसत में प्रधान मंत्री मोदी जी देश के पहले प्रधान मंत्रियें जिन्हों ने संविधान की मूल प्रती को अपने सिर पे रख करके नई संसत में स्थापित करने का काम किया था भारती जन्ता पार्टी संविधान को सरवच समान देने वाली पार्टी अनसुची जाती जन जाती और पिछडी जाती कैदिकारों को संग्रेक्षित करने वाली पार्टी लेकिन अफवा और घ्रम की स्थिति पैदा करके हैं जिस परकार से माहोल खराब करने का प्रियास किया गया यह जानते में दुनिया की ताक्ते जानती है यह समाज बिखरा होगा तो आसानी से सिकार हो जाएगा एक चुट होगा तो बड़ी बड़ी ताक्ते इस समाज की ताक्त के सामने धरासाई हो जाएंगे आप इस ताक्त को जाती के नाम पर बिभाजित करके सक्ती को छिन भिन करने का जो पाक अभी चुनाओ के दौरान हुआ है हमें उससे सतरक और साउधान होना होगा और वहीं से मैं कहने के लिए आया हूँ सोसल मीडिया फ्लेट फॉम आखिर आपके पास सब के पास स्मार्ट फॉन है सब लोग स्मार्ट फॉन पर अपने अपने गुरुप के साथ काम भी करते है एक दूसरे को मैसेज भी भेजते है एक दूसरे को सुबेच्छा भी देते है लेकिन क्या कारण था कि जो खड़ियंत्र हो रहे थे जिस खड़ियंत्र के आसंका दिखाई दे रही थी उस खड़ियंत्र को करने में वे विदेशी ताक्ते और विरोधी सभी सबल हो गए क्या कारण था हम लोगों को इसके बारे में जाग रूप होना पड़ेगा अब एक राष्टवादी मिशन के मजबूत स्टम्ब है और उस राष्टवादी मिशन के साथ जुड़े होने के नाते जहां भारती जनता पार्टी कहती है नेशन फस्ट देश पहले है दल बाद में है और मेरा स्वयम काहिद सबसे बाद में है उस भारती जनता पार्टी के कारिकरता को क्या यह नहीं देखना चाहिए कि सोशल मीडिया में क्या कुछ चला है और उस अभिहान के साथ जुड़ना उसको देखना उसका खंडन करना और फिर पंचतीर्थ के फोटो दलित महापुरसों के चिंतकों के बारे में भारती जनता पार्टी की उपलब दिया गरीब कल्यान कारी योजनाए इन सब को भी अगर हम साथ साथ भेजे होते उन लोगों के साथ संबाद बनाए होते तो हो सकता है इसमें कुछ और चीजें देखने को मिलती ऐसा नहीं कि ये खड़ंतर होए नहों होए 2019 में हुआ था 2019 में हुआ था 2019 में एक बड़े गड़बंदन को तरप्रदेश के अंदर बनाने का कारी हुआ था और तब आज की हमारे रास्तिय अध्यक्स तब प्रदेश के प्रभारी के रूप में इस दहित्तों का निर्वहन कर रहे थे याद करिये तब हम लोगों ने 43 पीस्ती वोट के प्रिस्द को बढ़ा करके 51 पीस्ती करने का काम किया था और भारती जन्ता पार्टी ने सबसे बड़े गड़बंदन को धरासाई करने का काम किया था इसी प्रदेश में किया था और इसलिए आज मैं कहने के लिए आयों सोशल मीडिया फ्लेट फोम आपके लिए कितना बड़ा उप्योग हो सकता है यह भी हमें देखना होगा बहुत सारी ऐसी चीजें जिन चीजों को हमें वास्तिविक धरातल पर उतारना होगा और उसके लिए अगर हम प्राण प्रण से जुट करके एक बार फिर से कारे करना सुरू करेंगे कोई कारण नहीं हमने नगर निकाय चुनों में सवी सत्रा की सत्रा मेर की सीठ हम लोगों ने जीती थी सत्रा की सत्रा सीठ भारतिये जन्ता पार्टी ने प्रदेश के अंदर जीत करके पहली बार भारतिये जन्ता पार्टी सत्रा की सत्रा नगर निकम की सीठ जीती थी सरवाधिक नगर निकायों की सीठ जीती थी सरवाधिक यानि सत्रा की सत्रा नगर निगमों में भारती जंता पार्टी का फुल मैजोरोटी का बोर्ड बना और प्रदेश के अंदर सरवादिक पार्सक भी भारती जंता पार्टी के जीते हमारे महापौरकन यहाँ पर प्रदेश के अलग-अलग नगर निगमों से भी आदि हम रुपस्टित हुए है हम उस जीत के सिलसिले को जिस जीत पे विधान सवा को चुनाव भी चिताया नगर निकायों में भारी सभलता अत्रदान कराई सरबादिक चेयर्मेन और सरबादिक पारसच भी जिताय और आजम गड़ रामपुर के उपचनाव में भी विजय पता का भारतिय जन्ता पार्टी ने अपना गाड़ने का काम किया था कोई कारण नहीं दस की दस उप्चनाओं फिर से भारतिय जंता पार्टी अपने पक्स में करने में सफन हो लेकिन इसके लिए आज से जुड़ना पड़ेगा लगना पड़ेगा एक एक कारेकरता को अपना अभिहान मान करके फिर इस अभिहान के साथ जुड़ना पड़ेगा और उसी एक के लिए अपकावान करने के लिए आज फिर हम लोग आए बैनों और भाईयों हम दोहजाएद दस के दस उप चुनाओं के लिए तो हमें अभी से तैयारी करनी ही है लेकिन हमें इस बात के आद रखना अत्तर प्रदेश को जो नई पैचान बनी है अत्तर प्रदेश जो पहले छटी अर्थवियोस्ता थी आज देश की नंबर दो की अर्थवियोस्ता बन चुकी है और देशी के साथ उभरती भी अर्थवियोस्ता के रुप में अपने आपको स्थापित कर रही है उत्तर प्रदेश का जो क्रसेप्शन बदला है आज आप देश और दुनिया के अंदर कहीं जाते होंगे जीत का यह सिल्सना जो 14, 17, 19, 22 पंचाय चुनाओं नगर निकाय चुनाओं उप्चुनाओं में बना रहा यही मोमेंटम 2027 में भी बनेगा यहां हमारा संकल्प आज से होना चाहिए आज से होना चाहिए याद रखना भारती चंता पार्टी है तो जिले में हमारा महापौर भी है जिला पंचैत ध्यक्स भी है और ब्लाक परमुक भी है चेयरमेन भी है पारसक भी है और अगर यहां पर कहीं भी कहीं कोई खनोच आता है तो वहाँ उसकी आसर वहाँ पर भी पढ़ने वाला है और इसलिए अभी से इसकी तैयारी में चुटना होगा एक एक विक्ति को जितना पढ़ेगा बलाग परमुक हो या चियर्मेन महापौर हो या जिलापंचाद अध्यक विदायक हो या विधान पर इसलिए सदस्य लोग सभा के हमारे मान्य सांसद हो या फिर राज्य सभा के मान्य सांसद इन सब को संगठन के साथ बेहतरीन तालमेल बना करके संगठन जिसको तैय करे उसके साथ खड़ा होकर की प्राणपन से जुट करके कमल चुनाचिन को विजयी बनाने के संकल्प के साथ अगर हम आगे वढ़ेंगे तो आपका भी सम्मान होगा सरवत्र सम्मान भी मिलेगा और जो लोग उचल खूद करने का कुछित प्रियास कर गया है मुझे लगता है इनको दुवारा उचल उचल कूद करने का उसर ही नहीं मिल पाएगा यह हम आप सब को आजश्वस्त करने के लिए आज यहां पर आए हैं